दोस्तों नमस्ता डेट्सन डेडी गो चैनल में आपका बहुत बहुत स्वावत है आज हम बात करने वाले हैं इस गाड़ी के अंदर कस्टमर की जियोसी है कि जब मैं फ्यूल डालवाता हूं तो गाड़ी का जो पेट्रोल है वो कभी फूल पे सो कर जाता है कभी एक डंडा सब्सक्राखराएं, तो आज मैं आपको पूरा प्रासेस इसमें दिखाऊंगा कि आपको कैसे कंफर्ण होना है कि यापकी गाड़ी का मैंने निकाल के दिखाया हुआ है हर वीडियो में चेक करने की भी वीडियो डाली है उन वीडियो के मैं लिंक दिखा दूँगा डाल दूँगा आप देख ले ना डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी अन्दूसरी तीज ओटोमेटिक कॉन्सिगेशन कैसे करते हैं फ्यूल इंडिकेशन की प्रॉब्लम अगर फ्यूल अपडाउन होता रहता है क्लेस्टर के मेंटर एक कंशीजन से रहता है कि यह पैट्रोल है की नहीं है ठीक है तो आज मैं वो भी आपको सिस्टम से करके दिखाऊंगा यह यह बस चलते हैं अभी मैं दिखा देता हूं फ्यूल पंप निकाल लेता हूं तो देखिए गाड़े में तीन डंडे दिखा किया कम से कम मालो चार 12-13 लीटर पैट्रोल इसके अंधर होना चाहिए दस लीटर से उपर इसके अंधर पैट्रोल होना चाहिए मतलब तो कस्टमर का चन्सरन यह है कि यहां पर देखिए प्योल की लाइट है ना कभी कभी तो यह सो कर जाती है पैट्रोल भेसक्त हमने 10-12 लिटर भी डलवाया हो ठीक है या फिर क्या होता है एक दम फूल टैंक दिखा देगा क्वांटिटी के पता है कि हमने बारा लिटर डलवाया पर यह फूल दिखा देगा तो यह कंफ्यूजन रहता है उसी चीज को मैं आज इस वीडियो में किलियर करने वाला हूं और दोनों सिस्टम से भी इसको अपडेट करेंगे क्लस्टर मीटर को और दूसरा जो अपना फ्यूल पंप ने हमने निकाला हुआ है इस फ्यूल पंप को भी चैक करेंगे इसको कैसे ठीक करने इसको भी चैक करेंगे कैसे ठीक करता है कैसे काम करता है मैं गेज को सो करके दिखाऊंग ठीक है पहले पूरा उपर लेंगे and cluster meter में check करेंगे fuel पूरा tank काब नीचे नो था नि पूरा नीचे करेंगे तो महां देखेंगे zero ले डिखा रहा है के नीगा रहे अगर दिखा रहा ella तो हमारा fuel pump काम कर रहा है गर की काम कर रहा है पर इसके बाद criança विभी तो अभी connector लगा लेते हैं पहले connector को लगाने से लगा जब लगाएंगे तो उसमें आवाज आने चाहिए प्रॉपर ठीक है अब यह अब यह connector इसमें लग चुका है इस टाइम पर हमें क्या करना है इगनीशन और तो गाड़ी का इगनीशन और ठीक है अभी हम गेज को ऊपर करेंगे पूरा गेज पूरा उपर उठाब यहां से दिखा एक मिटों गया ऐसे रखाए ने अब यहां पूरा हमने ऊपर कर लिया पूरा ऊपर जैसे टैंक फुल है पकट लिए उसको यहां पर अभी हम Cluster Meter में देखते हैं जाके तो अभी यहां देखे मैंने पूरा उपर उठा के रखा हुआ है यहां cluster meter में देखिए पूरा full एकदम tank दिखा रहा है ठीक है तो अभी हम एक बाद down करके भी देखते हैं पूरा zero पे आएगा क्या है पूरा down कर दो down हो गया यहां पर देखिए down करने के बाद यहां पर देखो आप cluster meter के अंदर light भी आ गई है and एक point दिखा रहा है इसमें ठीक है मतलब यह है कि हमारी गाड़ी का जो fuel pump है यह proper काम कर रहा है gauge में कोई problem नहीं है ठीक है अभी हम क्या करेंगे system लगा के इसकी automatic configuration करेंगे ठीक है ना तो चलो इसको हमें लगाना है ignition off कर देना है गाड़ी का कि आप कर दिया कि आप करने के बाद connector निकालना है क्योंकि यहां पैट्रोल है sparking वगएरा होने का बहुत ज्यादा खत्रा रहता है यह चीज़ आपको भी ध्यान रखनी है ман's दो अभी इस फ्यूना को इसमें वापस फिक्स कर देते हैं इक एसा मैंने वीडियो में हर एक इन बिल्ड करके दिखा आया प्रोपर एक वीडियो दिए फ्यून को ढालने के उसको कैसे निकाल सकते है कैसे चेक कर सकते हैं आफ देख लेना मैं डाल दूँगा लिंक उसका तो एक एक चीज बड़े धिहान से आपको करनी है इस गाड़ी का जो फ्यूल पंप है वो थोड़ा सा टाइटी लगता है बहुत से लोगों का मिरे पास कमेंट आ रहा था कि सर हम फ्यूल पंप लगा रहे हैं आपकी वीडियोस को देखके पर फ् से ही लगेगा थोड़ा सा दबाके लगाना पड़ता है क्योंकि इसके नीचे रबर की एक रिंग रहती है उसकी वज़े से हलका से टाइट लगता है और वो रिंग क्या करती है आपके इसको बिल्कुल प्रॉपर फिक्स करके रखती है पेट्रोल लीक नहीं होने देती है लोगों के माइन्ड में रहता है कि यार यह पंप नहीं लगेगा यह खराब तो नहीं हो गया यह कोई प्राइवलम तो नहीं है कुछ नहीं है दबाके ऐसा ही थोड़ा साежाघ ऑके लगता है तो अभी यह पैख हो गया है मैंने फंप को वापस लगा देख मैं अले क्रामेटिक कैलिब्रेशन जो होती है तो अभी मैं देखाते था हूं आपको डेट्सन रेडिकों के अंदर यूएस्बी मतलब यूएस्बी में यार डेलसी डाटा लिंक कनेक्टर पॉर्ट इधर मिलता है आपको ग्लोब बोक्स के नीचे और यह हो गया कंसल 3 टक बुक इसक अब यहां देखो यह डेट्सन गो रेडिको किया है फिर इसका टाइप जो होता है यह होता है यह इसके बाद कंफर्म करना होता है यह आगे प्रॉसेसिंग इसमें चल जाती है तो यह देखिए फ्रेंड्स अभी यह पूरा इसका मोडूल हमने खोल लिया है मतलब जो पास सब्सक्र मनियुक्र कहां जर्द सब्सक्राइब यह पर जो लाइट आती है उसकी फ्यूल वाली उस लाइट के वजह से यह आई थी ठीक है यह जो लाइट है यह दिखाई देंगा थी इस वजह से यह पास्ट में ECM के कोड आ गया अभी इसको इरैस कर देते हैं ठीक है इरैस यहां से होगा एक्स्क्यूड हो जाएगा हूँ कर दे वह इसको अब इसके बाद हमें करना है इसमें automatic configuration ठीक है तो अभी मैं process पूरा तरीके से आपको दिखा देता हूँ हमें cluster meter के अंदर जाना है cluster यहां पर नीचे है उस पर click करने के बाद सीधा हम जाएंगे यहां पर इसको ने पर आगे फिर यह देखिए configuration लिखा हुआ है इस पर configuration पर click करना है click करने के बाद दो option दिखा रहा है read configuration इसमें क्या होता है इसमें हमें detail भरनी होती है गाड़ी की तब लगए उसमें time लगता है बट यहां automatic configuration है तो इस पर click करेंगे करने के बाद नीचे next आ जाता है उस पर click करक अगला option खुलता है फिर उस पर next करना है detail है कि इसको पढ़ लो भाई वाद में validate करना है ठीक है validate करने से पहले आपको confirm कर लेना है ignition on है कि नहीं है ignition इसका on है हम validate इसको कर देंगे मतलब यह switch को on कर देंगे यहां processing चल जाएगी and meter में कुछ light आए मतलब billing होगा मतलब sound कुछ तो यह देखिए ठीक है इससे क्या हुआ और यहां पर देखिए 100% हो गया है and यहां हम इसको end कर देंगे and होती है यह processing complete हो जाती है and इसका जो automatic configuration है वो भी complete हो चुका है हमने दोनों तरीके से check कर लिया है कि cluster meter के अंदर भी कोई problem नहीं है and जो fuel की जो problem थी indication की वो इसके अंदर ठीक हो चुक है जैसे इसमें sound आया automatic configuration करते ही and fuel from भी हमने check कर लिया है तो अभी मैं आपको इसके अंद पर पैट्रोल की condition मतलब क्या है मतलब कितना पैट्रोल होगा वो भी दिखा देता हूं तो मैं अभी आपको दिखा देता हूं के बाद यहां देखिए option आएंगे बहुत सारे ठीक है डाटा मोनिटर वर्क सपोर्ट एक्टिव टेस्ट इसी यू इदेंटिफिकेशन यहां क्लिक करेंगे तो क्लिक करेंगे करने के बाद तो जैसे मैंने क्लस्टर को ओन किया डाटा मोनिटर में जाके यहां पर देखिए फ्यूल लेवल डिस्प्लेड लिखा हुआ है इस पर जैसी हम क्लिक करके स्टार्ट करते हैं तो जो टैंक के अंदर पैट्रोल है लेटर में वह आपको दिखाई दे जाएगा यह देखिए झाल, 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 झाल